हालो गाइज, गूट इपनिंग, कैसे हो आप, I hope सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ, और आज शाम के बज रहे हैं पांच, तो मुझे लगी थी बहुत बुख, तो मैंने अपने प्यार इसी मम्मा को बोला, कि मम्मा मुझे खाने के लिए कुछ स्वीट दिस जो है त्यारी हो रही है, यह गाइस घी, बदाम, अब कुछ भी मतलब ड्राइव फूट जो है रख सकते हो, काजू, किशमेश, यह फ्लोर है हमारा, और यह है चीनी, और यह हमने दो कप जो है वह यहां पानी के लिए है, आप गाइस हमने एक कटोरी आटा लिए है, और हाफ जो कटोरी है वो चीनी के लिए है और हाफ कटोरी ही हमने दे दे ही कि लिए है, हाँ जी गाइस, अब ममा जो है बताएंगी, हलवा कैसे बन रहा है, ऐस बन करती है, ओके फ्राइपैन रखा, अब यह गर्म हो गया है, इसमें मैं ने आधी कटोरी घी की डाल दी है, अब यह गर गर्म हो गया है गर्म होने पर इसमें हम आथी का टोरी आठे की लिए की काटा और इसमें हमने डाल दिया है चाहे तो हम सूजी का भी बना सकते हैं ना हमा सूजी का भी बन सकता है अब मैंने फ्लेम को कम कर दिया है अब दीनी आज पीस को भूना जाएगा अच्छी तरह से हमारा इसका अक्ता जो है वह अच्छी तरह से भून चुका है घीच होड़ दिया यह देखिए ध्यान से अब ममा जो हैं चीनी डाल रहे हैं इसमें अब इसमें डलेगा पानी अब प्लेम को जो है वो तेज कर दिया है पहले लो फ्लेम पर याटा जो है भूना जाता है यह बहुत दिलीशियस बनता है जो यह बदाम कटे हो यह यह इदर डैकोरेटिंग के लिए आप कुछ भी इसके उपर जो है वो कोई भी डॉप्रूट जो है डाल सकते हो काजू सकते हो किशमिष डाल सकते हो कुछ भई जो है आपको जो भी पसंद है डाल सकते हो ईए binge parennes अभी यहलवा जो है त्यार होगया आपने घुनंच करके मुझे जरूर बताना कि आप कितने साल के थे जब फार्स टाइम आपने हलवा बनाया था, मैं तो 14 years की थी, जब मैंने first time हलवा बनाया था, channel को like subscribe जरूर कर देना thank you friends, bye bye take care